तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम लोग ट्वेल्थ क्लास के उर्दू का चैप्टर नंबर 31 पढ़ने वाले हैं। नाम है Kamil inqalab. Kamil inqalab को हिंदी में कहा जाता है sampurn kranti और इंग्लिश में टोटल रिवॉल्यूशन। याद कीजिए ट्वेल्थ क्लास का जो हिंदी है उसका चैप्टर नंबर थ्री का नाम ही है sampurn kranti, यानी कि जो चीज़ आप लोगों को ट्वेल्थ क्लास के हिंदी के चैप्टर नंबर थ्री में पढ़ना है वही चीज़ आप लोगों को ट्वेल्थ क्लास के उर्दू के चैप्टर नंबर थर्टी वन में पढ़ना है। Kamil inqalab जो हुआ था, sampurn kranti, जिसकी शुरुआत पाँच जून उन्नीस सौ चौहत्तर नाइनटीन सेवेंटी फोर को हुई, किसके नेतृत्व में? तो jai prakash narayan के नेतृत्व में हुई थी। तो उसी के बारे में आप लोगों को आज के इस वीडियो में जानना है, पढ़ना है। इस चैप्टर में जितनी भी जानकारी दी गई है वो हर एक एक पॉइंट मैं आप लोगों को पढ़कर बताऊंगी। प्लस jai prakash narayan के बारे में जितना भी डिटेल्स आप लोगों के बुक में दिया गया है वो हर एक डिटेल्स को मैं बोर्ड पर लिख दी हूँ। हर एक चीज़ मतलब कंप्लीट नॉलेज आप लोगों को मिलने वाला है चैप्टर नंबर थर्टी वन का। वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी नॉलेजेबल है, तो इसीलिए बिना स्किप किए अंत तक देखिएगा और हर एक पॉइंट को ध्यान से समझिएगा। Kamil inqalab sampurn kranti जो हुई थी jai prakash narayan के नेतृत्व में, इसकी शुरुआत मतलब sampurn kranti क्यों हुई, जरा यहाँ पर समझ लीजिए। sampurn kranti करने का बहुत सारा रीज़न था। भूख थी भारत में, महंगाई, भ्रष्टाचार, बेरोजगार, नौकरी लोगों को नहीं मिलती थी, शिक्षा प्रणाली को लेकर, चुनाव प्रणाली को लेकर, मतलब चुनाव जो होता था उसमें घोटाले होते थे, रातों रात वोट बैंक भी बदल जाता जाया करता था। ये सभी कारण थे, ठीक है। घपला घोटाला बहुत ज़्यादा हुआ करता था, घुसखोरी, रिश्वतखोरी, इन सभी रीज़न को लेकर sampurn kranti हुई थी। और इस sampurn kranti यानी कि Kamil inqalab का नेतृत्व किसने किया? jai prakash narayan ने किया था, याद रखिएगा, ठीक है। sampurn kranti को उर्दू में क्या कहते हैं? Kamil inqalab, ठीक है। तो अगर आप लोग ट्वेल्थ क्लास का हिंदी का चैप्टर नंबर थ्री पढ़े हैं तो ये चैप्टर आप लोगों के लिए आसान लगेगा। अगर नहीं पढ़े हैं, डायरेक्ट ट्वेल्थ क्लास का उर्दू का चैप्टर नंबर थर्टी वन पढ़ रहे हैं यानी कि Kamil inqalab पढ़ रहे हैं, तो फिर आप लोग अगर ट्वेल्थ क्लास का हिंदी का चैप्टर नंबर थ्री पढ़ेंगे तो वो आप ले आप लोगों के लिए आसान लगेगा, है ना। जो भी हो, जैसा भी हो, समझना है हम लोगों को jai prakash narayan के बारे में। और ये जो जब छात्र आंदोलन हुआ था उन्नीस सौ चौहत्तर में, तो उस वक्त sampurn kranti की जब ये घोषणा किए तो फिर जो जहाँ जहाँ जिस जिस जगह पर जाकर ये स्पीच दिए थे ना, भाषण दिए थे, उसी को किताब मतलब उसी को लिखकर किताब तैयार कर दिया गया, किताब और किताबचा, ठीक है। तो जो आज के इस वीडियो में Kamil inqalab नाम का जो चैप्टर पढ़ना है आप लोगों को, यानी कि जो आप लोगों के बुक में Kamil inqalab नाम का चैप्टर है थर्टी वन, वो एक क्या है? वो एक khutba है, याद रखिएगा, उपदेश है जो कि jai prakash narayan द्वारा दिया गया था जब ये sampurn kranti की घोषणा किए थे और जगह जगह जाकर ये भाषण देते थे।
उपदेश दिया करते थे, ठीक है, तो उसी चीज़ को लिख दिया गया, ठीक है। तो उन इन्हीं का आप समझिए कि उपदेश आप बोल सकते हैं, भाषण आप लोगों को पढ़ना है और समझना है। तो सबसे पहले jai prakash Narayan के बारे में जितना भी डिटेल्स आप लोगों के बुक में दिया गया है, चलिए उन सभी डिटेल्स को समझ लेते हैं। और उसके बाद से ये जो भी उपदेश दिए हैं यानी कि khutba इनका जो भी आप लोगों के बुक में दिया गया है उसको मैं पढ़कर प्रत्येक लाइन का अर्थ बताऊँगी, ठीक है। चलिए समझते हैं। jai prakash Narayan को बचपन में बाउल कहकर लोग पुकारते थे, यानी कि इनका बचपन का नाम क्या था, बाउल। फिर थोड़े से बड़े हुए, पढ़ाई लिखाई करने लगे तो इनको लोग जेपी कहकर पुकारने लगे, जेपी, जे से जय, पी से प्रकाश, जय प्रकाश। और फिर आगे जाकर ये समाज सेवा का काम करने लगे, तो समाज सेवा का जब काम करने लगे तो इनको लोकनायक के नाम से लोग पुकारने लगे, यानी कि इनको लोकनायक कहा जाने लगा, लोगों का नायक, लोकनायक, ठीक है, यानी कि लोगों का हीरो बन गए थे ये, लोगों मतलब लोगों की बहुत, लोगों के दुख दर्द को समझते थे, जिसके वजह से सभी लोग इनको क्या कहते थे, लोकनायक। और ख़ास तौर से लोकनायक इनको तब लोग सबसे ज़्यादा कहने लगे, ये मतलब इनको लोकनायक तब नाम दिया गया जब ये उन्नीस सौ चौहत्तर के जो है ना छात्र आंदोलन का नेतृत्व किए थे, उसके बाद से सबसे ज़्यादा लोग इनको लोकनायक के नाम से ही पुकारे जाने लगे, ठीक है, पुकारने लगे। तो देखिए jai prakash Narayan की पैदाइश हुई थी 11 अक्टूबर 1902 को सिताब दियारा गांव में। कब हुई थी याद रखना है, 11 अक्टूबर 1902 को सिताब दियारा नाम का कोई एक गांव है, वहीं पर jai prakash Narayan की पैदाइश हुई थी। लेकिन याद रखिएगा ये सिताब दियारा गांव जो है ये कहाँ पर है, ये कहाँ पर है, यूपी के बलिया और बिहार के सारण जिले के बीच में स्थित है सिताब दियारा गांव। आप बोल सकते हैं बिहार और यूपी का जो सरयू और गंगा नदी का संगम है, जहां पर मिलन होता है, संगम स्थल पर ही वाक़ है सिताब दियारा ये गांव, ठीक है, स्थित है। तो जो भी हो क्वेश्चन अगर पूछ देता है, आज तक तो पूछा नहीं गया, अगर पूछ दे कि सिताब दियारा गाँव कहाँ है, ऑप्शन में दिया रहेगा सरयू और गंगा नदी के संगम स्थल पर, तो टिक कर दीजिएगा, नहीं तो क्वेश्चन में जो ऑप्शन दिया रहेगा वो ऑप्शन चेंज कर देगा, बोल देगा कि बिहार के सारण और यूपी के बलिया ज़िले के बीच स्थित है सिताब दियारा गाँव। तो जो जैसा भी है, जिस तरह से भी क्वेश्चन घुमा कर पूछे आप लोगों को सही आंसर ठीक करना है। इतना तो I hope समझ में आ गया होगा कि यूपी के बलिया और बिहार के सारण जिले के बीच स्थित है क्या, सिताब दियारा गाँव, ठीक है। इनके वालिद यानी कि पिताजी का नाम था हरसू दयाल। ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है, इंपॉर्टेंट है, याद कर लीजिएगा। पटना कॉलेजिएट स्कूल के सात क्लास में ये दाखिला लिए थे। jai prakash Narayan का दाखिला यानी कि एडमिशन पटना कॉलेजिएट स्कूल में सेवेंथ क्लास में हुआ था। फिर स्कूल की ये पढ़ाई मुकम्मल किए, यानी कि पढ़ाई कर लेने के बाद, पढ़ाई पूरी कर लेने के बाद स्कूल की, तो ये कहाँ चले गए, पटना कॉलेज में इनका दाखिला हो गया। पटना कॉलेज से क्या कर रहे थे ये, मतलब साइंस सब्जेक्ट था इनका, साइंस सब्जेक्ट से ये इंटर कर रहे थे पटना कॉलेज से। लेकिन फिर देखिए 1920 में जो है ना गांधी जी असहयोग आंदोलन चला रहे थे, ठीक है। देखिए तहरीक आज़ादी की वजह से पटना कॉलेज छोड़ दिए। पटना कॉलेज में जब ये साइंस सब्जेक्ट से इंटर कर रहे थे jai prakash Narayan, तो उसी वक्त 1920 में गांधी जी कौन सा आंदोलन चला रहे थे? असहयोग आंदोलन, ठीक है। तो उस वक्त गांधी जी कहे थे सभी भारत के देशवासियों से, भारत के लोगों से कि तुम लोग, हम लोगों को क्या करना होगा, हम लोगों को अंग्रेज़ों का संपूर्ण बहिष्कार करना होगा और इसलिए अंग्रेज़ों के बनाए हुए स्कूल को छोड़ देना होगा, यानी कि अंग्रेज़ों के बनाए हुए स्कूल में तुम लोग पढ़ाई मत करो। तो गांधी जी के नक्शे कदम पर चलते हुए jai prakash Narayan जो है ना वो अंग्रेज़ों का बनाया हुआ स्कूल कॉलेज जो पटना कॉलेज था उसको छोड़ दिए, यानी कि अपनी पढ़ाई वहाँ छोड़ दिए और जाकर बिहार विद्यापीठ से इंटरमीडिएट किए। कौन से सब्जेक्ट? साइंस सब्जेक्ट से। हालांकि पटना कॉलेज में जो है ना ये आर्ट्स और साइंस से भी इंटर कराया जाता था, लेकिन पटना कॉलेज छोड़ दिए क्योंकि गांधी जी उस वक्त तहरीक चला रहे थे, आज़ादी की तहरीक, यानी कि असहयोग आंदोलन चला रहे थे। तो उस वजह से गांधी जी के कहने पर आप बोल सकते हैं jai prakash Narayan पटना कॉलेज छोड़ दिए और फिर बिहार विद्यापीठ से, याद रखिएगा कहाँ से, बिहार विद्यापीठ से इंटरमीडिएट यानी कि इंटर किए साइंस सब्जेक्ट से। और उसके बाद से इंटर करने के बाद ये प्रोफेसर फूलदेव सहाय वर्मा के पास चले गए पढ़ने के लिए, आगे की तालीम हासिल करने के लिए, जो कि फूलदेव सहाय वर्मा कहाँ रहते थे? बनारस में रहते थे। लेकिन यहाँ पर ध्यान रखिएगा, jai prakash Narayan गांधी जी जब असहयोग आंदोलन चला रहे थे तो गांधी जी के कहने पर तो ये छोड़ दिए थे अंग्रेज़ों का बनाया हुआ कॉलेज। छोड़ देने के बाद क्या हुआ कि गांधी जी बीच में असहयोग आंदोलन को बंद मतलब स्थगित कर दिए थे, क्योंकि उस वक्त चौरी चौरा हत्याकांड हो गया था, जो भी रीज़न था उस वजह से गांधी जी असहयोग आंदोलन को स्थगित कर दिए थे। अब जब स्थगित कर दिए, अब प्लस इधर jai prakash Narayan अंग्रेज़ों के स्कूल को, कॉलेज को छोड़ दिए थे, तो अब इनका डेढ़ साल का ज़िंदगी इसी तरह बीता, ठीक है। और उसी वक्त इनकी शादी भी हो गई थी 1920 में प्रभावती नाम की लड़की से, जो कि ब्रजकिशोर प्रसाद की बेटी थी, साहबजादी थी प्रभावती। क्वेश्चन पूछ सकता है कि प्रभावती किन की, प्रभावती के वालिद का नाम क्या था? ब्रजकिशोर प्रसाद। और ये जो ब्रजकिशोर प्रसाद है ना, ये भी एक वकील थे, तो इन्हीं की लड़की प्रभावती से jai prakash Narayan की शादी हो गई 1920 में ही, ठीक है। और जैसा कि मैं आप लोगों को बताई, कॉलेज छोड़ देने के बाद बिहार विद्यापीठ से ये इंटरमीडिएट साइंस सब्जेक्ट से किए और इंटरमीडिएट पास करने के बाद ये चले गए कहाँ, प्रोफेसर फूलदेव सहाय वर्मा के पास, जो कि बनारस में रहते थे, मतलब बनारस चले गए, ठीक है। और फिर 15 मई 1922 ईस्वी को आला तालीम के लिए अमेरिका गए थे, ठीक है।
15 मई 1922 ईस्वी को आगे की तालीम, आगे की पढ़ाई लिखाई, आगे की शिक्षा लेने के लिए ये कहाँ गए थे? अमेरिका गए थे। और जब ये अमेरिका गए थे ना, तभी भारत के लोगों ने jai prakash narayan को जलील किया था बहुत ज़्यादा। सभी लोग jai prakash narayan को अमेरिका का दलाल कह-, कहने लगे। सभी लोगों का लग रहा था कि jai prakash narayan जो है ना अमेरिका का दलाली करने जा रहा है। इसी वजह से अमेरिका को, अमेरिका का दलाल किसको कहा गया? jai prakash narayan को कहा गया। याद रखिएगा, क्वेश्चन पूछ सकता है कि अमेरिका का दलाल किसको कहा गया, तो jai prakash narayan को कहा गया था। जब ये 15 मई 1922 ईस्वी को आगे की पढ़ाई लिखाई करने के लिए अमेरिका गए थे। तो सोचिए, इनके पापा की हैसियत नहीं, नहीं थी, मतलब इनके पिताजी जो थे, हैसियत नहीं थी कि अमेरिका भेज कर पढ़ाएं, ठीक है। किसी भी तरह दुख सुख काटते हुए ये पहुँचे थे अमेरिका, और प्लस भारत के लोगों ने क्या कह दिया, अमेरिका का दलाल कह दिया। और वहाँ पर अमेरिका जाने के बाद ये बहुत छोटा मोटा काम किए थे, चप्पल सिलने वाला, जूता पॉलिश करने का काम, प्लस होटल रेस्टोरेंट में वगैरह बर्तन धोना, होटल में काम करना, ढाबा वगैरह में, मतलब उतना छोटा छोटा काम कर कर के मतलब महीना जो भी मिलता था, पैसा जो मिलता था, उससे वो अपनी पढ़ाई किया करते थे, ठीक है। अमेरिका में जाकर इनके पापा की तो हैसियत नहीं थी, मतलब पैसों की तंगी की वजह से ये अमेरिका के में जाकर छोटा मोटा काम किए थे। जो भी छोटा मोटा काम करने की वजह से, यानी कि रेस्टोरेंट में, ढाबा वगैरह, जूता पॉलिश वगैरह करने से जो भी इनको पैसा मिलता था, वो पैसा अपनी पढ़ाई में लगाते थे, ठीक है। लेकिन इनका क्या हुआ, एक मिनट, हाँ देखिए, कैलिफोर्निया और शिकागो और रूस के तालीमी अदारे से इस्तीफ़ादा लिए थे, यानी कि कैलिफोर्निया, शिकागो और रूस के जो एजुकेशनल डिपार्टमेंट था उसका भी यूज़ किए थे jai prakash narayan. प्लस ओहियो यूनिवर्सिटी से समाजियात में इन्होंने एमए कर लिया। ओहियो यूनिवर्सिटी से, कौन से यूनिवर्सिटी से, तो ओहियो, ओहियो बोल रही हूँ, ओहाइयो, ठीक है, ओहाइयो यूनिवर्सिटी से समाजियात में इन्होंने एमए कर लिया। लेकिन ये पीएचडी नहीं कर पाए क्योंकि इनकी माँ का तबीयत ख़राब हो गया था, जिसके वजह से ये अमेरिका से वापस हिंदुस्तान लौट आए, भारत आ गए सितंबर उन्नीस सौ उनतीस में, ठीक है। सितंबर उन्नीस सौ उनतीस में हिंदुस्तान वापस लौट आए थे jai prakash narayan. पीएचडी नहीं कर पाए, क्यों? क्योंकि इनकी माँ की तबीयत ख़राब हो गई थी, ठीक है। और जब उन्नीस सौ उनतीस में ये हिंदुस्तान वापस आए तो ठीक एक साल के बाद 1930 में ये पहली बार गिरफ्तार हुए थे। पहली बार jai prakash narayan कब गिरफ्तार हुए? तो 1930 में। 1930 से लेकर 1933 ईस्वी तक ये जेल में बंद थे। 1933 ईस्वी में ये छूटे थे। कौन से जेल में, याद रखिएगा, नासिक जेल। नासिक जेल में ये बंद थे 1930 से लेकर 33 तक। उन्नीस सौ तीस, उन्नीस सौ तैंतीस में ये रिहा हुए। उसके बाद से फिर 1942 का आप लोग जानते हैं भारत छोड़ो तहरीक, यानी कि भारत छोड़ो आंदोलन हुआ था। तो 1942 के भारत छोड़ो आंदोलन में फिर से ये गिरफ्तार हो गए और इनको गिरफ्तार करके हज़ारीबाग जेल में रख दिया गया, हज़ारीबाग जेल में बंद कर दिया गया। लेकिन सुनिए, यहाँ पर बहुत मतलब फनी टाइप का ये काम किए थे jai prakash narayan. 1942 के भारत छोड़ो आंदोलन के वजह से Jai Prakash Narayan को जो गिरफ्तार किया गया था और इनको हजारीबाग जेल में रखा गया था, तो हजारीबाग जेल में तो ये बंद हो गए थे, कैद थे, लेकिन दिवाली वाले दिन ये हजारीबाग जेल का सत्रह फीट ऊंचा दीवार को कूद कर और भाग गए थे जेल से। सोचिए <laughs> मतलब कितना, यहाँ पर थोड़ा फनी टाइप का बात मतलब काम किए थे jai prakash Narayan. सत्रह फीट ऊंचा, सोचिए, कूद कर और भाग गए थे, कितना मेहनत का काम किए, <laughs> जेल से भाग गए थे। और ऐसा कहा जाता है कि अगर jai prakash Narayan जेल से नहीं भागते ना और भारत छोड़ो आंदोलन में ये हेल्प नहीं करते, तो शायद भारत छोड़ो आंदोलन सफल नहीं होता। ठीक है, तो ये आप बोल सकते हैं jai prakash Narayan बहुत ही अच्छा काम किए थे। <laughs> सत्रह फीट ऊंचा दीवार को कूद कर भागना बहुत बड़ी बात होती है, सोचिए। तो ये याद रखिएगा, उन्नीस सौ बयालीस के भारत छोड़ो आंदोलन में गिरफ्तार करके इनको जब हजारीबाग जेल में बंद किया गया था तो सत्रह फीट ऊंची दीवार को कूद कर ये भाग गए थे दिवाली वाले दिन, और फिर एक साल नेतृत्व किए थे, आप बोल सकते हैं, और फिर भारत छोड़ो आंदोलन सफल हो गया इन्हीं के वजह से, भागने की वजह से। अट्ठारह सितंबर, लेकिन जब भाग गए थे हजारीबाग जेल से तो इनको दोबारा कैद कर लिया गया अट्ठारह सितंबर उन्नीस सौ तिरालीस को। देखिए उन्नीस सौ बयालीस में तो ये गिरफ्तार हुए थे, ठीक एक साल के बाद अठारह सितंबर उन्नीस सौ तिरालीस को इनको गिरफ्तार कर लिया गया और लाहौर लाहौर किला में इनको रखा गया, लाहौर किला में इनको बंद कर दिया गया अठारह सितंबर उन्नीस सौ तिरालीस को। लेकिन फिर बाद में लाहौर किला से इनको आगरा जेल में ट्रांसफ़र कर दिया गया, ठीक है, और इस तरह वो जेल में ही रहे थे। जेल से वो बाहर निकले थे ग्यारह अप्रैल उन्नीस सौ चौंसठ को। उन्नीस सौ तिरालीस से लेकर ये जेल ही में थे, लाहौर किला जेल में, फिर उनको ट्रांसफ़र ट्रांसफ़र कर दिया गया आगरा जेल में, और उस वक्त से लेकर उन्नीस सौ चौंसठ तक ये जेल में ही रहे। ग्यारह अप्रैल उन्नीस सौ चौंसठ को ये जेल से बाहर निकले jai prakash Narayan, ठीक है। उन्नीस सौ चौहत्तर याद रखिएगा, उन्नीस सौ चौंसठ में तो ये जेल से बाहर निकल गए। उसके बाद से हुआ क्या, उन्नीस सौ चौहत्तर में यूपी और बिहार के जो छात्र हैं वो छात्र आंदोलन किए थे। तो उन्नीस सौ चौहत्तर में बिहार के तालिब इल्मों की तहरीक, तालिब इल्मों मतलब छात्र, तालिब इल्मों की तहरीक यानी कि छात्र आंदोलन। उन्नीस सौ चौहत्तर में बिहार के तालिब इल्मों की तहरीक की क़यादत हाथ में लेकर एक कामयाब मुल्क गैर अवामी तहरीक की बुनियाद रखी, ठीक है। उन्नीस सौ चौहत्तर में जो छात्र आंदोलन किए थे उसका नेतृत्व जो है ना jai prakash Narayan ने किया, मतलब उसकी क़यादत इन्होंने ही हाथ में ली थी, ठीक है, बागडोर आप बोल सकते हैं। तो नेतृत्व किया। प्लस उन्नीस सौ पचहत्तर में इमरजेंसी लग गया, आप लोग जानते हैं, हिस्ट्री में आप लोग पढ़े होंगे। तो उन्नीस सौ पचहत्तर में इमरजेंसी जैसे ही लगा तो इमरजेंसी लगते ही इनको क्या कर लिया गया, गिरफ्तार कर लिया गया, jai prakash Narayan को गिरफ्तार कर लिया गया। और उन्नीस सौ पचहत्तर से लेकर उन्नीस सौ सतहत्तर यानी कि इमरजेंसी उठने तक ये जेल में ही रहे थे, ठीक है, जेल और फिर जेल के अस्पताल के बिस्तर पर ये पड़े रहे थे। उन्नीस सौ पचहत्तर में इमरजेंसी लगा और इमरजेंसी लगते ही jai prakash Narayan गिरफ्तार हो गए और उन्नीस सौ पचहत्तर से लेकर सतहत्तर में, जब 1977 में ही इमरजेंसी हटा था, तो 1975 से लेकर 1977 यानी कि इमरजेंसी उठने तक ये जेल में ही रहे थे, जेल और फिर जेल की अस्पताल में, ठीक है। अब आप सोच ही सकते हैं, अब इनका उम्र धीरे धीरे हो गया, तो बूढ़ा बूढ़े हो गए थे, तो समझिए कि इनका इंतकाल हो गया 18 अक्टूबर उन्नीस सौ उनासी, नाइनटीन सेवेंटी नाइन, उन्नीस सौ उनासी, उनासी ही पढ़ा जाता है, हाँ उनासी अस्सी, तो उन्नीस सौ उनासी में इनका हुआ था इंतकाल। 1977 में उठ ये रिहा हो गए, मतलब 75 में इनको गिरफ्तार किया गया था ना, तो 77 में इमरजेंसी जैसे ही हटा तो ये रिहा हो गए। फिर अस्पताल में ही ये अब बूढ़े हो गए थे, अस्पताल में ज़्यादातर इनका समय भी था, और 1979, उन्नीस सौ उनासी, अट्ठारह अक्टूबर को इनका इंतकाल हो गया, ठीक है। लेकिन साथ साथ जो है ना ये राइटर का भी काम किए थे, तसनीफ़ यानी कि इनका क्रिएशन देख लीजिए ये क्या क्या लिखे थे। Kamil inqalab यानी कि टोटल रिवॉल्यूशन इनका ही लिखा हुआ है, सर्वोदय, जेल डायरी, ये सब jai prakash Narayan का लिखा हुआ है। और ज़्यादातर ये जो है ना इंग्लिश में लिखा करते थे, इनका ज़्यादातर क्रिएशन तसनीफ़ जो है ना इंग्लिश में आप लोगों को देखने को मिला मिलेगा, ठीक है। हो सकता है कि क्वेश्चन पूछ दे। तो ये हो गया jai prakash Narayan के बारे में सारा डिटेल्स जो आप लोगों के बुक में दिया गया था। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अगर समझ में आया है तो कमेंट में लिख कर ज़रूर बताइए कि हाँ हमें समझ में आ गया है, ताकि हम लोगों को भी पता चले। प्लस हिंदी में आप लोगों को कंप्लीट करा रही हूँ, समझिए कि ये चैप्टर पढ़ लिए ना तो हिंदी आप लोगों के लिए आसान लगेगा। अगर हिंदी पढ़ कर ये पढ़ रहे हैं तो ये आसान लगेगा। जो भी हो, मतलब दोनों चैप्टर मिलता जुलता है। ट्वेल्थ क्लास का हिंदी का चैप्टर नंबर थ्री और थर्टी वन उर्दू का आसान है, ठीक है। और वैसे मैं आप लोगों को हिंदी कंप्लीट करा भी चुकी हूँ, क्या बोला जाता है उसको, गदखंड का टोटल चैप्टर कंप्लीट करा चुकी हूँ। अगर आप लोग चैप्टर नहीं पढ़े हैं हिंदी का, ज़रूर पढ़ें, बहुत ही मस्त और ज़बरदस्त तरीके से हिंदी भी पढ़ाई हूँ। आप लोग इस चैनल के प्लेलिस्ट वाले सेक्शन में चले जाइए, आप लोगों को मिल जाएगा प्लेलिस्ट क्लास ट्वेल्थ हिंदी गदखंड और काव्यखंड के नाम से प्लेलिस्ट सेव मिलेगा, उस पर क्लिक करेंगे, ऑल वीडियो चैप्टर वाइज वन टू थ्री करके आप लोगों को मिल जाएगा। पूरा चैप्टर देख लीजिए, एकदम मस्त और ज़बरदस्त तरीके से पढ़ाया गया, एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा अगर आप लोग वीडियो देखकर और पूरा चैप्टर कंप्लीट किए हैं तो, ठीक है। तो ट्वेल्थ क्लास का हिंदी का लगभग चैप्टर आप समझिए कि मैं कंप्लीट करा ही चुकी हूँ, थोड़ा बहुत और बचा हुआ है, थोड़ा सा चैप्टर, उसको भी बहुत जल्द कंप्लीट करा दूँगी। फिलहाल अभी हम लोग यहाँ पर उर्दू पर ध्यान देते हैं। इसका भी थर्टी वन चैप्टर चल रहा है, उर्दू का थर्टी वन चल रहा है ना, और नाइन चैप्टर, नौ चैप्टर और बचा हुआ है। उसके बाद से ट्वेल्थ क्लास का उर्दू भी कंप्लीट, और जैसे ही कंप्लीट होगा ट्वेल्थ क्लास का उर्दू हिंदी, अभी सिर्फ मैं चैप्टर कंप्लीट कराई हूँ, चैप्टर कंप्लीट करा रही हूँ, जैसे ही चैप्टर कंप्लीट होगा यानी कि बुक पूरा कंप्लीट हो जाएगा, वैसे ही मैं धड़ाधड़ ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव कराना स्टार्ट करूँगी। और जब आप लोग चैप्टर पढ़े रहेंगे ना तो ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव क्वेश्चन का आंसर देना आप लोगों के लिए यूँ बाएं हाथ का खेल हो जाएगा, ठीक है ना। तो इसीलिए सबसे पहले आप लोग चैप्टर कंप्लीट कीजिए। थर्टी वन आज के इस वीडियो में कंप्लीट हो जाने वाला है और नौ चैप्टर उर्दू में बचा हुआ है और उधर बचा होगा हिंदी में वही 10-12 चैप्टर बचा होगा हिंदी में भी, तो वो भी बहुत जल्द कंप्लीट कर लेंगे। और प्लस जैसे ही बुक कंप्लीट होगा फटाफट क्वेश्चन आंसर और ऑब्जेक्टिव होगा। तो फिलहाल अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, ले लीजिए स्क्रीनशॉट। फिर उसके बाद से मैं ये जो चैप्टर है इसको पढ़कर समझाती हूँ कि किस तरह का स्पीच जो है ना, भाषण jai prakash Narayan दिए हैं। ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। अब आइए हम लोग jai prakash Narayan द्वारा दिए गए स्पीच को समझ लेते हैं। जैसे ये स्पीच दिए थे ना, बिल्कुल हूबहू यहाँ पर प्रिंट कर दिया गया है, ठीक है। वैसे इनका स्पीच बहुत ही धांसू, एकदम ज़बरदस्त होता था। जिस जगह पर ये जाकर स्पीच दिया करते थे ना, एकदम जुनून भर देने वाला स्पीच देते थे, भाषण देते थे। और इसी वजह से इनके स्पीच को किताब बना दिया गया, किताबचा वगैरह बनाया गया था। तो चलिए देख लेते हैं स्पीच की शुरुआत कैसे किए हैं jai prakash Narayan. बाहर से थोड़ा आवाज़ें आएंगी, साउंड अगर नॉइजिंग आ रहा है तो आप लोग इग्नोर कीजिएगा, ठीक है। देखिए स्टार्टिंग में स्पीच की शुरुआत कैसे कर रहे हैं jai prakash Narayan. बोल रहे हैं कि इस तहरीक को मैं Kamil inqalab की हैसियत से देखता हूँ और मुझे यकीन है कि इसकी वजह से सियासी, मुआशरती, तालीमी और अखलाकी एतबार से बुनियादी तब्दीलियाँ वाक़ होंगी। यहाँ पर बोल रहे हैं jai prakash Narayan कि इस तहरीक यानी कि इस आंदोलन को मैं Kamil inqalab यानी कि मैं sampurn kranti की नज़र से देखता हूँ। ये जो अभी आंदोलन चल रहा है, इस आंदोलन को मैं sampurn kranti की नज़र से देखता हूँ और मुझे यकीन है कि इसकी वजह से सियासी, सामाजिक और आर्थिक रूप से बदलाव देखने को ज़रूर मिलेगी। आज जो हमारा समाजी ढांचा है इससे बिल्कुल मुख्तलिफ़ ढांचा उभरेगा। अभी का जो हमारा समाज है इससे बिल्कुल मुख्तलिफ़, इससे बिल्कुल अलग हमारा समाज बनेगा। एक ऐसे नए हिंदुस्तान की तामीर हमारी कोशिश है जहां का हर बाशिंदा खुश और मुतमईन ज़िंदगी गुजारेगा। अमीरों और गरीबों के दरमियान वह दूरी नहीं होगी जिसे आज हम देख रहे हैं, यह माजी की बात हो जाएगी। बोल रहे हैं कि एक ऐसे नए हिंदुस्तान की तामीर हमारी कोशिश है, एक ऐसे नए हिंदुस्तान बनाने की हमारी कोशिश है जहाँ का हर बाशिंदा, जहाँ का रहने वाला हर इंसान खुश और मुतमईन यानी कि शांतिमय ज़िंदगी गुजारेगा। अमीरों और गरीबों के दरमियान ये जो दूरी है, जो भेदभाव किया जाता है, ये पूर्ण रूप से ख़त्म हो जाएगा। ये माजी की बात हो जाएगी, यानी कि ये पास्ट की बात हो जाएगी। इसको कहानी की तरह याद किया जाएगा कि पहले के ज़माने में अमीरों और गरीबों में भेदभाव किया जाता था। इस तरह मतलब पास्ट की बात हो जाएगी। एक ऐसे नए हिंदुस्तान की तामीर, एक नए हिंदुस्तान बनाने की हमारी कोशिश है जहाँ का हर इंसान खुश, खुशहाल और शांति से अपनी ज़िंदगी को गुजारेगा, जहाँ पर कोई भी किसी भी तरह का भेदभाव नहीं होगा, पूर्ण रूप से भेदभाव ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। नए माहौल में समाजी बुराइयां नहीं होंगी और इंसाफ का दौर होगा। जो हमारा नया हिंदुस्तान बनेगा वहाँ का नया माहौल होगा, सामाजिक बुराइयां ख़त्म हो जाएंगी और सिर्फ इंसाफ होगा, ठीक है। और आगे देखिए यहाँ पर क्या लिखा गया है, मुआशी एतबार से एक ऐसे ढांचा, एक ऐसा ढांचा उभरेगा जहां समाज के गरीब और कमज़ोर तबके की फलाह, मतलब एक ऐसा ढांचा उभरेगा ना जहां पर गरीब और कमज़ोर तबकों को अव्वलियत हासिल होगी, मतलब उन पर ज़्यादा ध्यान दिया जाएगा। जितने भी गरीब लोग हैं, कमज़ोर तबके से बिलोंग करते हैं, उन पर ज़्यादा ध्यान दिया जाएगा, ठीक है। आदिवासी, मुसलमान, ज़रई मजदूर, बेज़मीन किसान और इसी तरह के दूसरे पेशेवरों की हालत में तब्दीली पर पहले ध्यान दिया जाएगा। जितने भी हरिजन लोग हैं, आदिवासी, मुसलमान, ज़रई मजदूर, बेज़मीन किसान, इन पर सबसे पहले ध्यान दिया जाएगा, ठीक है। आगे देखिए, आगे लिखे हैं समाजी बुराइयाँ, मसलन छुआछूत, जात पात व फ़िरका वारियत को ख़त्म होना है। ये जितने भी छुआछूत भेदभाव किया जाता है जात पात को लेकर, इसको ख़त्म करना ही होगा। हर आदमी के दिल में इसी जज्बे को उभारना है, अपने अमल से, अपने किरदार से इसकी सदाकत को साबित करना है, सिर्फ बातें नहीं बनानी है। यहाँ पर बोल रहे हैं कि ये जो समाज में छुआछूत भेदभाव फैला हुआ है, इसको ख़त्म करना ही है। हर आदमी के दिल में इसी जज्बे को उभारना है, अपने अमल से, अपने किरदार से इसकी सदाकत को साबित करना है और सिर्फ बातें नहीं बनानी है। अपने किरदार, अपने अमल से सामाजिक बुराइयों को ख़त्म करना है। और सामाजिक बुराइयों में मसलन जो सबसे प्रमुख बुराई है वो है जहेज़। तो यहाँ पर बोल रहे हैं कि सामाजिक बुराई को मसलन जहेज़ की बीख किनी करनी होगी। मैंने तलबा से कहा कि हिंदू और मुसलमानों के दरमियान ये जो लानत है इसे ख़त्म करना है। मैंने छात्रों से कहा कि हिंदू और मुसलमानों के दरमियान ये जो लानत है, कौन सी लानत? दहेज़ और तिलक की ला, लानत, इसे ख़त्म करना है। आप कहेंगे कि लड़कों के बाद लड़कों, एक मिनट रुकिए, आप कहेंगे कि लड़कों के बाप तिलक जहेज़ मांगते हैं, जब तक हम अपने लड़कों के लिए तिलक नहीं लेंगे तो अपनी लड़कियों की शादी के वक्त कहाँ से देंगे? लड़कों के बाप को मांग, लड़कों के बापों की मांग को कैसे पूरी करेंगे? मुझे लड़कों और लड़कियों के वालिदैन से कहना है कि आपकी औलाद जानवर नहीं, घोड़े बैल नहीं कि उसका सौदा किया जाए, ये तो नहायत ही शर्म की बात है। यहाँ पर जो है ना jai prakash Narayan तिलक और जहेज़ पर वार किए हैं और बोल रहे हैं कि ये जो तिलक जहेज़ ट्रेडिशन बन गया है, अभी प्रेजेंट की भी बात वही है, अभी कौन कहें कि तिलक और जहेज़ ख़त्म हो गया है, अभी भी लिया जाता है। अगर आप जिस एरिया में रहे, जिस क्षेत्र में, वहाँ के एक अगुआ को पकड़िए, अगुआ यानी कि मीडिएटर जो शादी लगाता है, और पकड़ कर उसे पूछिए, अभी भी तिलक जहेज़ ले लिया जाता है। अभी तो समझिए कि ट्रेडिशन बन गया है, ट्रेंडिंग चल रहा है तिलक दहेज़, हर इंसान ले रहा है। हिंदुओं में तिलक और मुसलमानों में दहेज़। ये जहेज़ का सिस्टम है ना, ये चलते आ रहा है, सदियों से चलते आ रहा है, ये एक तरह से लानत बन गया है और इसे कौन ख़त्म कर सकता है? तो यहाँ पर बोल रहे हैं jai prakash Narayan कि मैं तुल मैंने तलबा से क्या, इनकी छात्रों से कहा, जिस लड़के की और जिस लड़की की शादी होने वाली है, ये सभी नौजवान ही जिनकी शादी होने वाली है वही मिलकर ये जहेज़ जैसी लानत को ख़त्म कर पाएंगे। अगर लड़का मना ही कर दे कि मैं जहेज़ नहीं लूँगा तो फिर जहेज़ जैसा सिस्टम ख़त्म हो जाएगा। जिस हद तक भी जाना पड़े जहेज़ को ख़त्म करने के लिए, हमें उस हद तक जाना चाहिए। बहुत जगह ऐसे हैं जहाँ पर मैं मतलब देखा जाता है कि लड़का भले ही मना कर देता है कि मैं जहेज़ नहीं लूँगा, लेकिन फिर भी परिवार वाले छुपा छुपा कर ले लेते हैं, इस तरह भी होता है। और कहीं जगह तो ऐसा भी होता है कि लड़की जो है ना इकलौती है, परिवार की इकलौती बेटी, तो वहाँ पर खुशी से दिया जाता है जहेज़। अब सोचिए, मान लीजिए एग्जाम्पल के तौर पर जिस घर में दो लड़के हैं, पहले लड़के की शादी एक ऐसे ख़ानदान, एक ऐसे लड़की से हुई जो अपने ख़ानदान की इकलौती बेटी थी, मतलब अपने परिवार की इकलौती बेटी, और लड़का वाला जहेज़ मांगा भी नहीं, लेकिन भरपूर जहेज़ मिला क्योंकि इकलौती बेटी थी, दहेज़ पूरा मिला, सामान वगैरह ठूस ठूस कर मिला, तो लड़के वाले के जो परिवार है वो पूरा खुश हो जाएंगे, एकदम रिस्पेक्ट, लड़की की तो ससुराल में इज्जत होगी, सम्मान मिलेगा, रिस्पेक्ट मिलेगा, ठीक है। और उसके बाद से अब दूसरे लड़की की शादी मान लीजिए एक ऐसे लड़की से होती है जिसका परिवार उतना आर्थिक रूप से मजबूत नहीं है, उतना मान लीजिए कि वो दहेज देने के काबिल नहीं है, दहेज नहीं मिल पाता है, उस लड़की को दहेज नहीं दिया जाता है, तो जब वो लड़की उस घर में आएगी ना तो उस लड़की को उतना रिस्पेक्ट नहीं मिलेगा जितना वो लड़की को जिसको भरपूर दहेज मिला था, जो इकलौती अपने परिवार की लड़की थी, उसको ज़्यादा रिस्पेक्ट मिलेगा, ज़्यादा उसके तरफ सास ससुर बोलते हैं। और प्लस ये जो मतलब जिसको जहेज़ नहीं मिला रहता है, जहेज़ जिस लड़की को जहेज़, जिस लड़की के घर वाले जहेज़ नहीं दिए रहते हैं लड़के को, उसकी घर में रिस्पेक्ट नहीं होती है, उसे जली कुटी सुनाया जाता है ससुराल वालों की तरफ से। इस तरह से भी कई जगह होता है, ठीक है। तो ये आप बोलिए ना कि जहेज़ का तरह तरह का रूप देखने को मिलेगा, कोई किस वजह से जहेज़ देता है, कोई किसी वजह से दहेज़ लेता है। और यहाँ पर बोल रहे हैं jai prakash narayan कि कुछ लोग कहते हैं कि अगर मैं लड़ लड़के के शादी में दहेज़ नहीं लूँगा तो फिर लड़की के शादी में दहेज़ दूंगा कैसे? तो ये सारा सिस्टम ही ख़त्म हो जाएगा जब जहेज़ को ख़त्म कर दिया जाए, ना ना रहेगा बांस और ना बजेगी बांसुरी। जहेज़ ही, इस लानत को ही ख़त्म कर दो, ना दहेज लो और ना दहेज दो, सिंपल। तो वही यहाँ पर बोल रहे हैं। और लड़के को भी ऐसा होना चाहिए ना कि वो जिस हद तक हो जाए गुजर जाए, वो खुद जाकर लड़की के परिवार वाले से बात करे कि हमें एक पैसा भी, एक परसेंट भी दहेज नहीं चाहिए, हम आपकी लड़की को खुश रखेंगे, एक परसेंट भी परेशानी हमारे घर में नहीं होगी, आप टेंशन फ्री रहिए। इस तरह लड़के को होना चाहिए, ठीक है। लड़का खुद दहेज, खुद अपने बलबूते पर लड़का कमा कर एक सक्सेसफुल इंसान बने और तब वो शादी करे। अभी बहुत सारे जो है ना व्यक्ति होते हैं जो मतलब खुद कामयाब नहीं है, प्लस उनके घर वाले उनके शादी भी कर देते हैं दहेज़ लेकर, जहेज़ के दम पर। इस तरह भी बहुत जगह होता है। हम ये कह सकते हैं कि जहेज़ के बहुत सारे रूप हैं। अब जिस भी कारण से दहेज़ लिया जाए, दहेज़ लिया जाए या फिर दिया जाए, दहेज़ ये लेन देन जो है ना ये चल ही रहा है, अभी के जनरेशन में और भी ज़्यादा चल रहा है। और यहाँ पर बोल रहे हैं jai prakash narayan कि मैं लड़के और लड़कियों के वालिदीन यानी कि माता पिता से कहना चाहता हूँ कि आपकी औलाद कोई जानवर नहीं है, घोड़े बैल नहीं है कि आप उनका सौदा करें। ये तो नहायत ही शर्म की बात है।
कि आप जहेज़ ले रहे हैं, ठीक है। आगे देखिए, अब लड़के को भी इस तरह होना चाहिए, जो लड़का शादी कर रहा है और लड़की को भी उसी तरह होना चाहिए कि हम जहेज़ नहीं, हमारे परिवार वाले जहेज़ नहीं देंगे। लड़का का भी उसी तरह होना चाहिए कि हम हमारे हम और हमारे परिवार वाले नहीं जहेज़ लेंगे, ठीक है। लड़का इतना कामयाब होना चाहिए कि खुद उसको दहेज लेने की ज़रूरत ही ना पड़े। सीता ने रामचंद्र जी को अपना खाविंद चुना। पहले स्वयंवर हुआ करते थे, जो पहले क्या हुआ करते थे, स्वयंवर, यानी कि सीता जो है वो अपने राम जी को अपने ही मन से अपना पति चुनी थी, ठीक है, रामचंद्र जी को, ठीक है, जो कि पहले वो तैराक हुआ करते थे। यानी कि जहाँ लड़कियाँ अपने शौहर मुंतखब करती थी, आज लड़कियों के वालिदीन लड़कों के वालिदीन को पहले राज़ी करते हैं। यहाँ पर जय jai prakash Narayan का कहना है कि जहाँ पहले की लड़कियाँ, पहले के ज़माने की लड़कियाँ अपने अपना शौहर जो है ना खुद से चुना करती थी, लेकिन अभी का ज़माना देखिए, आज की लड़कियों के वालिदीन यानी कि लड़कियों के माता पिता लड़कों के वालिदीन को पहले राज़ी करते हैं, ठीक है, यानी कि लड़कों के माता पिता को राज़ी करते हैं। वह कहते हैं कि आप पहले लड़के को राज़ी करें तब मैं कुछ कर सकूँगा। लड़कों से बात करो तो अच्छी लड़की भी उन्हें चाहिए और बाहर जाने के अखराजात के अलावा अम्बेसडर गाड़ी भी चाहिए। लड़की भी अच्छी, अम्बेसडर गाड़ी, सोने की सिकड़ी, पैसा सब कुछ चाहिए। कोई इन बदबख्तों को बतलाए कि तुम्हें लड़की से शादी करनी है या गाड़ी से, तुम अपनी बीवियाँ चुन रहे हो या साइकिल, तुम अपनी बीवी चुन रहे हो कि क्या चुन रहे हो, साइकिल चुन रहे हो या फिर एम्बेसडर गाड़ी चुन रहे हो। बीवी से शादी करनी है ना, बीवी के साथ पूरी ज़िंदगी गुजारनी है, तो अच्छी लड़की चुनो, अच्छी बीवी चुनो। सभी लोग जहेज़ के पीछे भाग रहे हैं, एम्बेसडर गाड़ी भी चाहिए, सोने की सिकड़ी भी चाहिए। क्या ही मतलब आजकल के ज़माने में लोगों को पता नहीं क्या हो गया है। हम मुआशरती लिहाज से इतना पस्त हो गए हैं कि सोच नहीं सकते। मैंने नौजवान, मैं यहाँ पर देखिए क्या बोल रहे हैं jai prakash Narayan, कह रहे हैं कि मैं नौजवानों से पूछना चाहता हूँ कि क्या अपनी शादी के वक्त तुम जहेज़ तिलक चाहोगे? तो नौजवानों के अंदर इतनी हिम्मत होनी चाहिए कि वह कहे नहीं। तिलक जहेज़ की लानत ख़त्म होनी चाहिए, ऊंच नीच के तफरके को लाजमी तौर पर ख़त्म किया जाना चाहिए। Kamil inqalab का नज़रिया उस वक्त तक पूरा नहीं किया जा सकता जब तक कि समाज में इस तरह के तफरके मौजूद होंगे। Kamil inqalab तब तक पूरा नहीं होगा, तब तक सफल नहीं होगा जब समाज में इस तरह के तफरके मौजूद होंगे, इस तरह के भेदभाव किए जाएंगे। जब समाज से इस तरह के तफरके ख़त्म हो जाएंगे, इस तरह के भेदभाव ख़त्म हो जाएंगे, समझिए कि Kamil inqalab पूर्ण हो गया। ठीक है, अभी चल रही तहरीक का मकसद वज़ारत को ख़त्म करना या फिर असम्बली को तोड़ना कतई नहीं है। इसकी मंजिल है Kamil inqalab, पूरे तर्ज ज़िंदगी के अंदर बुनियादी तब्दीली लानी है। कितना मतलब ज़बरदस्त ये स्पीच देते थे। आगे देखिए क्या लिखे हैं, आगे लिख रहे हैं, इसलिए मुकम्मल इस्लाह का तकाज़ा है कि हर पहलू से मुआशरे की सफाई हो, वरना अच्छाई पर बुराई हावी ही रहेगी और जो अच्छे मुस्तकबिल का ख्वाब हम देख रहे हैं वो कभी पूरा नहीं हो सकता। यहाँ पर बोल रहे हैं jai prakash Narayan, इसलिए मुकम्मल इस्लाह का तकाज़ा यह है कि हर पहलू से मुआशरे की सफाई हो, मतलब हर तबके से इस तरह के भेदभाव को ख़त्म किया जाए, हर क्षेत्र से हर एरिया से इस तरह के भेदभाव, सामाजिक बुराइयों को ख़त्म करना होगा, वरना अच्छाई पर बुराई हावी ही रहेगी और जो अच्छे मुस्तकबिल, अच्छे फ्यूचर का हम लोग ख्वाब देख रहे हैं वह कभी पूरा नहीं हो सकता है। लिहाजा ज़रूरत है कि पूरे मुआशरे की इस्लाह के लिए हम कदम उठाएं, टुकड़ों में इसे बांटें नहीं। हमारी मंजिल बहुत अहम है लेकिन वह काफ़ी दूर है। हमारी मंजिल बहुत महत्वपूर्ण है लेकिन काफ़ी दूर है। हमारा मकसद साले जमहूरियत है, आवाम की हुकूमत बनानी है। हमारा मकसद क्या है? लोकतंत्र, आवाम की हुकूमत बनानी है, यानी कि एक ऐसा देश बनाना है जहाँ पर लोगों का शासन चले, लोग लोग जो है ना खुद अपना प्रतिनिधि चुने। एक ऐसा समाज जहाँ का फ़र्द समाज के लिए जीता हो, इस तरह बनाना मुश्किल काम है, लेकिन हमारी कोशिश ऐसी मंजिल तक पहुँचने की है। इनकलाब एक दिन में नहीं आता, लिहाजा हम आगे की तरफ कदम ब कदम बढ़ाते जाएंगे। मैं लगातार गांधी के रास्ते पर जोर दे रहा हूँ, आप इसे मेरा khutba समझ सकते हैं। गांधी जी के रास्ते पर चलने के लिए jai prakash Narayan जोर दे रहे थे और ये गांधी जी के रास्ते को ही अपनाए थे, अहिंसात्मक यानी कि पुरअमन। गांधी जी का कहना क्या था कि अहिंसात्मक कदम उठाइए, यानी कि हिंसा नहीं करना है, तोड़ फोड़ नहीं करना है, ठीक है, एकदम अहिंसात्मक शांतिपूर्ण प्रदर्शन करना है, पुरअमन राह को अपनाना है, यानी कि अहिंसात्मक राह को अपनाना है, शांतिपूर्ण राह को अपनाना है। तो वही बोल रहे हैं कि मैं भी लगातार गांधी जी के रास्ते पर जोर दे रहा हूँ, आप लोग अहिंसात्मक रास्ते को अपनाइए, यानी कि पुरअमन राह को अपनाइए, शांतिपूर्ण राह को, ठीक है। अगर आप एक तशद्दुद करेंगे, अगर आप एक हिंसा करेंगे तो मद्दे मुकाबिल सौ करने की सलाहियत रखते हैं, यानी कि अगर आप एक हिंसा करते हैं तो आपके जो प्रतियोगी हैं सौ करने की सलाहियत रखते हैं, ठीक है। लिहाजा जहन से तशद्दुद की बात को बिल्कुल निकाल दें। इसीलिए आप क्या करें, अपने जहन से, अपने दिल व दिमाग से तशद्दुद यानी कि हिंसा की बात को तो बिल्कुल निकाल ही दें। हिंसा तो बिल्कुल करना ही नहीं है, तोड़ फोड़ नहीं होना चाहिए, ठीक है। शांतिपूर्ण प्रदर्शन करना है, शांतिपूर्ण अहिंसात्मक यानी कि पूरा मन को अपनाना है, ठीक है। आगे देखिए क्या लिखे हैं इधर, यह तहरीक साले जमहूरियत के क़याम के लिए है और साले जमहूरियत तशद्दुद और डंडों के ज़ोर पर कायम नहीं की जा सकती। अमन का ख्याल रखें बगैर यह नामुमकिन है। यहाँ पर बोल रहे हैं कि लोकतंत्र जो है ना, लोकतंत्र के क़याम के लिए साले जमहूरियत तशद्दुद और डंडों के ज़ोर पर कायम नहीं की जा सकती। हम अपनी बात को सरकार से सरकार से अपनी बात को तशद्दुद यानी कि हिंसात्मक रूप से नहीं मनवा सकते हैं, यानी कि आप बोल सकते हैं लाठी डंडों और हिंसा करके हम लोग सरकार से अपनी बात नहीं मनवा सकते हैं, बल्कि हमें अहिंसात्मक यानी कि शांतिपूर्ण प्रदर्शन करके ही हम अपनी मांग को पूरा कर सकते हैं और यही एक तरीका है। आप क्या करें, शांतिपूर्ण प्रदर्शन करें, ठीक है। आगे देखिए क्या लिखे हैं कि चूँकि मुझे जमहूरियत में यकीन है लिहाजा मुझे तशद्दुद में यकीन नहीं। बोल रहे हैं jai prakash Narayan कि मुझे जमहूरियत में यकीन है, मुझे लोकतंत्र में यकीन है, तशद्दुद यानी कि हिंसा में मुझे यकीन नहीं है, मुझे आवाम की सलाहियत पर भरोसा है, यानी कि मुझे आवाम जनता की योग्यता पर भरोसा है, इसलिए मैं कतई नहीं चाहता कि चंद बंदूक पर बरदार आवाम की कांधों पर सवार आवाम की नाम पर हुकूमत करें। ठीक है, आगे देखिए यहाँ पर अमन और जमहूरियत यानी कि शांति और लोकतंत्र एक सिक्के के दो पहलू हैं, एक दूसरे के बगैर इनका वजूद मुमकिन ही नहीं है। एक सिक्के के दो पहलू हैं, शांति और लोकतंत्र। लोकतंत्र अच्छा से चल चल लेगा तो शांति, देश में शांति रहेगी, लोकतंत्र ही अच्छा से नहीं चलेगा, मतलब लोकतांत्रिक जो व्यवस्था है अच्छा से नहीं होगी तो फिर शांति जो है ना देश में नहीं रहेगी। तो वही बात बोला जा रहा है कि अमन और जमहूरियत एक सिक्के के दो पहलू हैं। जब समाजी मसाइल तकलीफ़दह हद तक पहुंच जाते हैं तब आवाम की बेचैनी नए हालात को जन्म देती है और जैसा कि कार्ल मार्क्स ने कहा है कि क्वांटिटी क्वालिटी में बदल जाती है। मसाइल हालात में नुमाया तब्दीली के बायस हो जाते हैं। बोल रहे हैं कि जब तक समाजी मसाइल तकलीफ़दह हद तक पहुंच जाती है, यानी कि जब समाज में लोगों को बहुत ज़्यादा तकलीफ़ मिलने लगती है, बहुत सारी समस्याओं का सामना करना पड़ता है, तो जब समाज में लोगों को बहुत ज़्यादा समस्या होने लगती है तब आवाम की बेचैनी नए हालात को जन्म देती है। तब आवाम यानी कि जनता की बेचैनी जो है ना एक नए हालात को जन्म देती है और जैसा कि कार्ल मार्क्स ने कहा है कि क्वांटिटी क्वालिटी में बदल जाती है। अब जब समाज में लोगों को दिक्कत होगी, परेशानी होगी, तकलीफ़ होगी, समस्या बढ़ेगा तो लोग जो है ना एकजुट होंगे, यानी कि क्वांटिटी बढ़ेगी और जब एकजुट होकर जब प्रदर्शन करेंगे तो सरकार को जनता की बात माननी होगी, यानी कि क्वांटिटी क्या होगी, क्वालिटी में बदल जाएगी, जैसा कि कार्ल मार्क्स ने कहा है। तो मसाइल हालात में नुमायाँ तब्दीली के बायस हो जाते हैं, यानी कि जो समस्या होते हैं हालात में तब्दीली यानी कि परिवर्तन के कारण हो जाते हैं। बदउनवानी के सिलसिले में आज वही सूरत हाल है, यानी कि अभी बिल्कुल उसी तरह का हाल हो गया है। समाज में लोगों को दिक्कत और परेशानी समस्याएं देखने को मिल रही हैं, जिसकी वजह से लोग इकट्ठा हो रहे हैं। इसने हालात में नुमाया तब्दीली ला दी है और इनकलाबी तब्दीलियों के लिए ज़मीन तैयार हो चुकी है। यह तब्दीली आने वाली है, वरना यह समाजी ढांचा ही टूट जाएगा और बिखर जाएगा। बोल रहे हैं कि अभी जो हालात है इसने नुमाया तब्दीली यानी कि बहुत बड़ा परिवर्तन ला दी है और इनकलाबी तब्दीली के लिए ज़मीन तैयार हो चुकी है। ठीक है, आगे देखिए, बोल रहे हैं कि इनकलाब तो समाजी हालत और तारीख़ की कोख से उभरता है। इनकलाबी रहनुमाओं की खसूसियत यह होती है कि वह वक्त के धारे को पहचान लेता है। जो भी इनकलाबी रहनुमा होता है, जो कि इनकलाब यानी कि क्रांति की आप बोल सकते हैं नेतृत्व करता है रहनुमा, उसको वो वक्त के धारे को पहचान लेता है। उसको पता होता है कि कब क्या करना है, कब कौन सा डिसीज़न लेना है। ठीक है, हमारी कोशिश होनी चाहिए कि अपनी पूरी ताकत से अदम तशद्दुद की राह अपनाकर मसाइल के हल की तलाश करें। ठीक है, बोल रहे हैं कि हमें अपनी तरफ से पूरी कोशिश होनी चाहिए कि हमें अदम तशद्दुद यानी कि अहिंसापूर्ण तरीके, मतलब अहिंसात्मक तरीके को अपनाकर अपने मसाइल को हल किया जाए। जो भी मसला है ठीक है, उसको हल करने के लिए हमें अहिंसात्मक तरीका अपनाना होगा, यानी कि शांतिपूर्ण प्रदर्शन करना होगा। अपने मुल्क को इसी तरह के इनकलाब की ज़रूरत है, लेकिन कौन आएगा आगे, कौन मुल्क के लिए कुर्बानी देने को तैयार है? बोल रहे हैं jai prakash Narayan कि अब अपने मुल्क को, अपने देश को इसी तरह की क्रांति की ज़रूरत है, लेकिन कौन आगे आएगा, कौन मुल्क के लिए कुर्बानी देने को तैयार है? अद्वैत फ़लसफ़ा के बानी शंकराचार्य ने अपनी उठती जवानी के दिनों में रूहानियत का प्रचार शुरू किया। जब स्वामी विवेकानंद ने वेदांत का फ़लसफ़ा शिकागो के अमेरिकी माहौल में आलमी बरदारी के सामने रखा तो वो जवान ही थे। गांधी जी ने जब जनूबी अफ्रीका में नस्ली इम्तियाज़ के खिलाफ जिहाद छेड़ा उस वक्त वह नौजवान थे। दक्षिण दक्षिण अफ्रीका के हिंदुस्तानियों के दरमियान ज़िंदगी की रूह उन्होंने फूकी। दोस्तों, रूहानियत ने नौजवानों की क़ुव्वत परवाज़ चाहती है, लड़खड़ाते हुए बुढ़ापे की यहाँ इतनी अहमियत नहीं। यहाँ पर बोल रहे हैं jai prakash Narayan कि कौन हमारे मुल्क के लिए आएगा, कौन मुल्क के लिए कुर्बानी देने को तैयार है, इसके लिए और कोई नहीं, नौजवान को ही आगे आना होगा। अद्वैत फ़लसफ़ा के बानी शंकराचार्य जो थे वो अपनी उठती जवानी के दिनों में ही रूहानियत का प्रचार प्रसार किए थे। स्वामी विवेकानंद जब वेदांत का फ़लसफ़ा शिकागो शिकागो के अमेरिकी माहौल में आलमी बरदार के सामने रखा तो भी उस वक्त वो नौजवान ही थे। गांधी जी ने जब जनूबी अफ्रीका में नस्ली इम्तियाज़ के खिलाफ, जो गोरे और काले को लेकर भेदभाव होता था, नस्ली भेदभाव, तो उसके खिलाफ शिकागो के अमेरिकी माहौल में आलमी बरदारी के सामने रखा तो उस वक्त भी महात्मा गांधी नौजवान ही थे। ठीक है, उसके बाद से जनूबी अफ्रीकी में ये तो हो गया, दक्षिण अफ्रीका के हिंदुस्तानियों के दरमियान ज़िंदगी की रूह उन्होंने ही फूकी, तो उस वक्त गांधी जी नौजवान ही थे। दोस्तों, इसका कहने का, मेरे कहने का मतलब ये है कि रूहानियत नौजवानों की क़ुव्वत परवाज़ चाहती है, लड़खड़ाते हुए बुढ़ापे की यहाँ इतनी अहमियत नहीं, यानी कि देश को नौजवानों की ज़रूरत है, नौजवानों को आगे आना होगा। ये जितने भी हो गए, शंकराचार्य हो गए, स्वामी विवेकानंद हो गए, गांधी जी, ये अपने ज़माने में नौजवान थे और ये सारा काम किए थे। तो इसीलिए अभी नौजवानों को उठना होगा और आगे आना होगा और अपने देश के लिए लड़ना होगा। ठीक है, अपने देश के लिए कुर्बानी देनी होगी। रूहानियत नौजवानों की क़ुव्वत परवाज़ चाहती है। यहाँ पर बूढ़ा, बूढ़े लोगों की कोई ज़रूरत नहीं है, बूढ़े, बुढ़ापे की यहाँ इतनी अहमियत नहीं है। यहाँ पर किसकी ज़रूरत है तो नौजवानों की ज़रूरत है। तो जितना ज़्यादा हो सके छात्र छात्रा और नौजवान इस क्रांति में आकर शामिल हो, इस आंदोलन में आकर शामिल हो। ठीक है, तो यहाँ पर हो जाती है ये स्पीच कंप्लीट। बस इतना ही है jai prakash Narayan का, बहुत ही जुनून और जोश भरा ये स्पीच दिया करते थे। तो I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। स्क्रीनशॉट तो आप लोग ले ही लिए हैं, jai prakash Narayan के बारे में सारा डिटेल समझ गए, चैप्टर भी समझ गए। अब कोई भी क्वेश्चन पूछेगा छोड़ कर नहीं आइएगा आप लोग, हर एक क्वेश्चन का आंसर एकदम सही सही बना कर आइएगा। चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। जो कुछ भी मैं आप लोग को समझाई समझ में आया, वीडियो अच्छा लगा, ठीक है, तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, जितना ज़्यादा हो सके शेयर करें आप लोग के कॉन्टैक्ट में जितने भी लोग हैं, चाहो तो आप शेयर मार दें फटाफट। और अगर आप लोग चैनल पर नए नए आए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ज़रूर दबा लीजिएगा, ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।